नमस्कार दोस्तों, EXAMNITI के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो के अंदर भी आज हम लोग 20 क्वेश्चन करने वाले हैं gk के। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि इन 20 में से आपने कितने का आंसर सही सही दिया है। शुरुआत करेंगे आज के क्विज़ को। अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हैं इसी तरीके की तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ चैनल पे जाके और भी वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पर से आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी अपने डेली मॉक टेस्ट में। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को वजीर गाजीउद्दीन नए दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था? गाजीउद्दीन जो है एक मुगल वजीर थे, एक मंत्री थे, इन्होंने दिल्ली में प्रवेश नहीं करने दिया था। कौन से शासक को? तो इन्होंने प्रवेश नहीं करने दिया था। आप लोग अपना आंसर बता लीजिएगा क्योंकि मैं ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको टाइम लगता है तो वीडियो रोक के अपना आंसर सेलेक्ट कर सकते हैं। शाह आलम द्वितीय के साथ इन्होंने ऐसा किया था। आपको पता है कि शाह आलम द्वितीय मुगल शासक थे। इनके पिता का नाम था आलमगीर। जब आलमगीर की मौत हुई और शाह आलम द्वितीय को राजा बनाया गया तो मतलब इन राजाओं में इतना दम नहीं था कि ये अपने राज पे एक तरीके से कह सकते हो कि इतना मतलब राज कर पाएँ। तो इनको भगा दिया गया था, इनको राज के दिल्ली में ही नहीं घुसने दिया था, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। हालांकि बाद में फिर मुगलों के साथ मतलब ये मराठों के साथ मिलके ये दिल्ली में घुसने पे कामयाब रहे थे, गद्दी में बैठने में। तो आप ये यहाँ से ध्यान रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन करेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर दूसरा है हमारा कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा है? आगरा नगर की स्थापना किसने की? मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज़ तुगलक, बहलोल लोदी या सिकंदर लोदी? तो आगरा की स्थापना उन्नीस सौ छः में, सॉरी उन्नीस सौ छः कहाँ हो जाएगा, पंद्रह सौ छः में की गई थी, ठीक है। किसने की थी ये? तो ये की थी सिकंदर लोदी ने। ये आप यहाँ से ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर ये जब 1526 में जब सिकंदर ये मुग़ल आए तो उसके बाद फिर ये मुग़लों की राजधानी बनी थी, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था? प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग किसने लिया था भारत से? मोहम्मद मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, महात्मा गांधी या पंडित जवाहरलाल नेहरू? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वाला, यानी कि मौलाना मोहम्मद अली ने भाग लिया था जो पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था लंदन में, ठीक है। ये मुस्लिम लीग से संबंधित थे, ठीक है। और उस वक्त की जो कांग्रेस थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी, उसने हिस्सा नहीं लिया था पहले गोलमेज सम्मेलन में। कब हुआ था ये सम्मेलन? तो ये हुआ था 12 नवंबर 1930 में, ठीक है।
इसके बाद हम लोग बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? इनमें से ऐसी कौन सी चीज़ है जो बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समान नहीं है? अहिंसा दोनों धर्मों में है, वेदों के प्रति उदासीनता दोनों धर्मों में है, आत्मदमन को होल्ड करते हैं और रीति रिवाजों की अस्वीकृति इन दोनों में ही है। तो सिर्फ एक बचता है, आत्मदमन, ठीक है। भूख की अति का मतलब इसमें जो है बताया गया है कि कैसे अपनी इच्छाओं को दबाया जाए, ठीक है। तो ये मतलब बौद्ध धर्म के अंदर है, जबकि जैन धर्म के अंदर ये नहीं है, ठीक है। आत्मदमन जो है वो सिर्फ बौद्ध धर्म में है, याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पांचवा है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? इनमें से कौन सी झील को हनीमून झील बोला जाता है, ये हमें बताना है। तो एक टी, टिटिकाका एक लेक है, सबसे ऊंची ये लेक है, ठीक है, जो कि पेरू और बोलिविया की सीमा पर स्थित है। तो इस लेक को, मतलब ये जो लेक है इसको हनीमून लेक, क्योंकि काफ़ी खूबसूरत है, तो यहाँ पर खास करके लोग हनीमून मनाने के लिए काफ़ी जाते हैं उस साइड के अगर लोगों की हम बात करते हैं तो, ठीक है, पेरू वगैरह के या फिर और भी मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इसीलिए फेमस है ये, ठीक है। तो इसको हनीमून लेक के नाम से भी जानते हैं। और भाई की कोई लॉजिक नहीं है भाई, सिंपल इतना ही है इसका। क्वेश्चन नंबर छठा है हमारा कि भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सकल राष्ट्रीय उत्पादन में सबसे अधिक योगदान करता है? तो भारत के सकल यानी कि जो जीडीपी है उसमें सबसे ज़्यादा योगदान है सेवा क्षेत्र का। सेवा क्षेत्र आता है तृतीय क्षेत्र के अंदर, ठीक है। लगभग 53 परसेंट हमारी जीडीपी का कहाँ से आता है? तृतीय क्षेत्र से। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन की भारत में फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना निम्न स्थानों में से कहाँ पर लगाया था? तो भारत में फ्रांसीसियों ने जो पहला जो कारखाना लगाया था वो सूरत में लगाया था। तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर सही है। जब सूरत जो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आई 1668 के बाद, जब इन्होंने पहला जो कारखाना लगाया था वो सूरत में लगाया था, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठवां है कि बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? ठीक है, तो बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया गया वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा। सो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से सही है। कब हुआ था ये आंदोलन? 1928 में गुजरात में हुआ था। एक किसान आंदोलन था बारदोली वाला, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पेमायांगसे बौद्ध मठ अवस्थित है? पेमायांगसे जो है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस बौद्ध मठ है। नागालैंड, हिमाचल, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश। तो ये सिक्किम का बहुत फेमस बौद्ध मठ है, ये हमें यहाँ से ध्यान रखना होगा, ठीक है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां है कि विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबद्ध है? विक्टोरिया जलप्रपात कौन सी नदी पर है ये? तो ये है कौन सी नदी पर? अफ्रीका की एक नदी है, जाम्बेजी नदी, ठीक है, जाम्बेजी नदी पर ये जलप्रपात है, विक्टोरिया जलप्रपात, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था अब पारिस्थितिकीय आतंकवादी माना जाता है? बबूल, अमलतास, नीम या यूकेलिप्टस। तो इसका जो सही आंसर है वो है यूकेलिप्टस। आपने पता पता होगा कि काफ़ी सालों पहले यूकेलिप्टस को बहुत लोग अपने घरों के पास में लगाते थे, लेकिन इस यूकेलिप्टस का एक नुकसान ये है कि ये जहाँ पर भी लगाया जाता है ना, उसके आसपास की भूमि को ये बंजर बना देता है। मुख्यतः ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया में ये पौधा पाया जाता है, लेकिन अब तो भारत में भी है यूकेलिप्टस। तो यूकेलिप्टस की वजह से काफ़ी जगह जो उपजाऊ भूमि थी वो ख़राब हो गई, ठीक है। तो अब इसको पारिस्थितिकीय आतंकवादी का नाम इस यूकेलिप्टस को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारहवां कि संविधान की प्रस्तावना को निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के अंतर्गत संशोधित किया गया था? तो इकतीसवें, चौंतीसवें, चौवालीसवें या बयालीसवें? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना को संशोधित किया गया था और इसमें समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। ये आपको रखना होगा ध्यान, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है कई बार, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन कई बार पूछा जाता है क्या कि समाजवादी शब्द या फिर समाजवादी धर्मनिरपेक्षता और अखंडता शब्द कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए प्रस्तावना में, तो वो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए थे। क्वेश्चन नंबर तेरहवां है हमारा कि किस वर्ष में भारतीय रुपये का महीने में दो बार अवमूल्यन किया गया था? उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ इक्यानबे, उन्नीस सौ चौरानबे या उन्नीस सौ निन्यानबे। तो दो बार भारतीय रुपये का मतलब महीने में दो बार जो है भारतीय रुपये का जो अवमूल्यन हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यानबे में हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानबे में ही जो है भारत का भारत का मतलब दो अलग अलग चरणों में अवमूल्यन किया गया था। अवमूल्यन में क्या होता है कि जो पैसे की जो वैल्यू रहती है वो डॉलर के मुकाबले अगर हम देखें तो वो कम की जाती है, ठीक है। जब हम आज़ाद हुए तो उस वक्त हमारा एक रुपया एक डॉलर के बराबर था, उसके बाद फिर एक रुपया तीन डॉलर सॉरी तीन रुपये के तीन रुपये के बराबर एक डॉलर की वैल्यू हुई, आज पिछहत्तर रुपये के बराबर एक डॉलर की वैल्यू है। तो ये क्यों किया जाता है? ताकि मतलब इस हम अपनी जो रुपये की जो वैल्यू है उसको कम करते हैं, ठीक है, कम करते हैं ताकि हमारे जो विदेशी इन्वेस्टर हैं इन्वेस्टर हैं वो आएँ, ठीक है। हालाँकि इससे कई नुकसान भी होते हैं, फ़ायदे भी होते हैं। तो ऐसा नहीं हो सकता कि हम अपना एक दस हज़ार रुपये के बराबर एक डॉलर की वैल्यू कर दें। अगर हम ऐसा करते हैं तो उसका मतलब हम खस्ता हाल है, हमारी जो एक तरीके से इकनॉमी है वो लगातार गिर रही है, तो ऐसा भी नहीं कर सकते। तो कुछ नियमों के हिसाब से रुपये की जो वैल्यू है उसको कम किया जाता है, ठीक है, एक लिमिट के अंदर। तो उन्नीस सौ अभी तक तीन बार भारतीय रुपये की मतलब जो वैल्यू है उसको कम किया गया है, ठीक है। एक तो शायद आज़ादी के तुरंत ही बाद ही किया गया था, उसके बाद फिर जब उन्नीस सौ पैंसठ में नहीं उन्नीस सौ छियासठ में जब किया गया था, ठीक है।
तो ये रुपये की वैल्यू को कम किया गया। तो अभी तक कितनी बार किया गया, अगर ये पूछा जाता है कि कितनी बार रुपये का अवमूल्यन किया गया, तो तीन बार किया गया अभी टोटल। ओके, चलो इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदहवां है कि कोरबा कोयला क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? कोरबा कोयला क्षेत्र जो है वो कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल या असम? तो छत्तीसगढ़ में है कोरबा कोयला क्षेत्र। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा। 530 वर्ग किलोमीटर में ये क्षेत्र फैला हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही के तौर पर किसे चुना गया था? सो व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंदर पहले जो सत्याग्रही थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनका नाम था विनोबा भावे। ठीक है, सो ऑप्शन ही वाला बिल्कुल सही है। 11 अक्टूबर 1940 को गांधी जी ने विनोबा भावे को पहला सत्याग्रही चुना था। क्वेश्चन नंबर सोलहवां है कि लेज़र बीम का उपयोग होता है। लेज़र बीम का उपयोग किसमें होता है? कैंसर की चिकित्सा में, हृदय की चिकित्सा में, आँख की चिकित्सा में या गुर्दे की चिकित्सा में? तो वैसे तो लेज़र बीम अब काफ़ी तरह टेक्नोलॉजी में अलग अलग चिकित्साओं में यूज होता है, लेकिन अगर हम मुख्यतः देखें तो आँख की चिकित्सा में लेज़र बीम का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये वाला सही है, सी वाला। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रहवें की कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? दुबई, जेदा, इस्लामाबाद या अंकारा? तो इसका जो सही आंसर है वो है जेदा, जो पड़ता है सऊदी अरब में। ठीक है, याद रखिएगा 25 सितंबर 1969 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक, जेदा, ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस की। ठीक है, जेद्दा सऊदी अरब में इसका मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी, चोटियाँ किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? विश्व की सबसे ऊंची जो चोटियाँ हैं वो कौन से पर्वतों में पाई जाती हैं? प्राचीन मोड़दार पर्वत, नवीन मोड़दार पर्वत, अवशिष्ट पर्वत या ब्लॉक पर्वत? तो सबसे ऊंची चोटियाँ हमेशा पाई जाएंगी नवीन मोड़दार पर्वत, जो कि हिमालय पर्वत है। ठीक है, तो हिमालय पर्वत की मतलब जो हिमालय जो एक तरीके से आप कह सकते हो पूरी जो श्रृंखला है उसी के अंदर जो जितनी भी चोटियां हैं, चाहे माउंट एवरेस्ट हो, ये सब ऊंची ऊंची चोटियां वहीं पर पाई जाती हैं। तो ये नवीन मोड़दार पर्वत का पर्वत है हमारा। ठीक है, ये बनते कैसे हैं? सर आपने वो एक डॉक्यूमेंट्री देखी होगी ना जिसमें गोंडवाना लैंड कैसे जो है खिसका, मैं आपको यहाँ पर समझा तो नहीं पाऊँगा। तो गोंडवाना लैंड के खिसकने से क्या हुआ कि वो धीरे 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 जो है वो पर्वत बने हैं। ठीक है, तो वो सबसे नवीन पर्वत हैं। कौन से? हिमालय पर्वत। तो इसी वजह से हिमालय पर्वत जो है सबसे ऊंची चोटियाँ भी वहीं पर है, तो वो नवीन मोड़दार पर्वत हैं, ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीसवें की, कि जिसमें हमको भारत का सबसे प्राचीनतम संगीत यंत्र क्या है ये बताना है। बांसुरी, तबला, वीणा या सितारा। तो माँ सरस्वती का सबसे प्रिय वाद्य यंत्र वीणा, वो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है भारत का।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर बीसवां और लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का कि कथकली शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से शुरू हुआ था? तो कथकली कौन से राज्य में फेमस है? तो कथकली कहाँ पर है? कर्नाटक, केरल, राजस्थान या तमिलनाडु? तो ये केरल में है, ठीक है। भरतनाट्यम कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। तो ये सभी चीज़ें ध्यान रखिएगा और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि इन बीस में से आपने कितने का आंसर सही दिया है। और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।